आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। RBI का RUPEE TRADE SETTLEMENT धमाल मचाएगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये पिछले छः महीने में जो लॉन्च किया था, रशिया यूक्रेन का युद्ध था और उसी के चलते रशिया फंस गया क्योंकि अमेरिका ने सैंक्शंस लगा दिए। और रशिया ने अब भाई देखो पैसे तो देने हैं, भारत को उसने हैवी डिस्काउंट पे आधे से कम पे तेल ऑफर कर दिया। भारत ने तेल खरीदा, भारत ने भी उनको काफ़ी कुछ दिया, ट्रेड हुआ। लेकिन ये ट्रेड किसमें हुआ? रुपया में। ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। अब पूरी दुनिया ये कहेगी। हम बात करेंगे, लेकिन दोस्तों हमारा जो रुपया है वो बड़ा कीमती होता है। पैसे कमाओ, ज़बरदस्त कमाओ, लेकिन अगर आप उसको अच्छे से इन्वेस्ट कर रहे हो तो सब बढ़िया है। ऐसे ही मैं आपको Angel One के बारे में बताना चाहूँगा। Angel One जो कि भारत की one of the biggest stock broking company है, वहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन उन सब के लिए आपको Demat Account खुलवाना पड़ेगा। तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो सबसे बड़ी बात इनका Angel One ऐप है, जिसको डाउनलोड करके आप स्मार्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से। Then Angel One trade है, again you need a Demat account और इनकी 0% ब्रोकरेज रहती है। Then smart API and Angel ARQ prime जो कि सबसे ज़बरदस्त है, जिसमें इन्वेस्टमेंट करनी कैसे है, सेट ऑफ रूल्स ये बताया जाता है और आप पार्टनर भी बन सकते हैं। तो ये शानदार प्रोजेक्ट्स, अगर आप स्टॉक्स में इंटरेस्टेड, अगर आप आईपीओ में, एफएनओ, म्यूचुअल फंड्स, कमोडिटीज और भी बहुत कुछ, Angel One को आप जरूर चेकआउट करें। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक को Click करें, आपको डाउनलोड करें और आपको बहुत जबरदस्त इंसाइट्स मिलेंगे। अगर आप इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्टेड हैं और अगर आप अपने रुपए को बहुत अच्छे से इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो do visit Angel One, अपना Demat Account खुलवाएँ और स्मार्ट इन्वेस्ट करना शुरू करें। चलिए, तो RUPEE TRADE AGREEMENT की अगर बात करें, भारत का RUPEE TRADE SETTLEMENT, तो इसमें होता क्या है? इसका मतलब यह है कि हम डॉलर्स को यूज नहीं करेंगे। देखिए, हम सबको पता है कि जो डॉलर है वो सबसे पावरफुल करेंसी है। अमेरिका इतना ताकतवर क्यों है? डॉलर की वजह से, क्योंकि अमेरिका के पास भर भर के डॉलर्स हैं, इसीलिए अमेरिका इतना ज्यादा ताकतवर है। अब अगर उसके पास डॉलर नहीं होगा तो उसकी ताकत गई। पैसा सबसे इंपॉर्टेंट है, जिस देश के पास पैसा है वो देश ताकतवर बनेगा ही बनेगा। तो अब यहां पे पूरी दुनिया भर का ट्रेड डॉलर में होता है। अगर अब आप बोलेंगे सर ट्रेड कैसे होता है, सिंपल सी बात है भाई, आप किसी भी देश से ट्रेड कर रहे हैं, पहले वो डॉलर में कन्वर्ट होता है, फिर उसकी रिस्पेक्टिव करेंसी में कन्वर्ट होता है। तो बीच में डॉलर में कन्वर्ट हुआ ना, तो उसके चार्जेस देने पड़ते हैं जो कि अच्छे खासे होते हैं। पूरी दुनिया में डॉलर में ही पैसा आएगा। जैसे अगर आपको सऊदी अरेबिया से, तो पहले वो डॉलर में आएगा, फिर डॉलर से रुपया में कन्वर्ट होगा। तो कुछ भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट करो तो डॉलर डॉलर डॉलर। और इसीलिए अमेरिका बहुत ज्यादा ताकतवर है। पहले सब कुछ गोल्ड से कनेक्ट था कि जिस देश के पास जितना ज्यादा सोना है 1945 के बाद, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद, वही ताकतवर है। फिर उसके बाद डॉलर को सीधा गोल्ड को सीधा डॉलर से लिंक कर दिया गया 1970 के बाद कि अब जिसके पास जितना ज्यादा डॉलर है, डॉलर मतलब गोल्ड, तो आप समझ सकते हो अभी भी गोल्ड की बहुत वैल्यू है, लेकिन डॉलर की ज्यादा वैल्यू है। और जिस देश के पास डॉलर नहीं रहते, फॉरेन एक्सचेंज गया और वो देश डूब जाता है, समझ रहे हो। तो डॉलर को मेंटेन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। DEDOLLARISATION पर भी मैंने कुछ टाइम पहले लेक्चर लिया था और उसमें मैंने बहुत कुछ समझाया था कि किस तरीके से ट्रेडिंग होती है, वो भी आप लेक्चर जरूर देखिएगा, ठीक है। तो यहां पे अगर हम बात करते हैं तो देखिए भारत जो भी प्लान बनाता है, स्पेशली RBI, वो बहुत, <coughs> बहुत, बहुत जबरदस्त बनाता है। तो RBI का ये जो प्लान है ये काम कर गया, रशिया के साथ बहुत प्रॉफिट हुआ। अब दुनिया देखिए अमेरिका की मोनोपोली से बोझ तपे दली, वो दबी हुई है। हम सबको पता है कि इस समय देशों के क्या हाल है। अमेरिका तो मजे मार रहा है, बाकी देश क्या करें। डॉलर लगातार स्ट्रांग होता जा रहा है, भारत की भी, भारत का जो रुपया है वो टूटता जा रहा है, जिसकी वजह से हमको प्रोडक्ट महंगे मिल रहे हैं। हम कुछ बाहर से मंगाते कहीं पे भी तेल हमको महंगा मिल रहा है। अगर हम सीधा रुपए में वो डील करें तो रशिया ने बोला भाड़ में गया, अमेरिका पूरा वेस्ट हम पे चढ़ गया कि ऐसे कैसे तुम कर सकते हो। हमने कहा तुम निकलो बहुत तेजी में, तुम इतने सालों से कर रहे हो, हमको मत समझाओ। तो भारत ने रुपए में ट्रेड करना जो है वो शुरू कर दिया। अब उसे प्रॉफिट हुआ। अब उसको देखते देखते आप समझिए कि 35 से ज्यादा देश इंटरेस्टेड है। और मैं यकीन से कहता हूं दोस्तों, आप रुक जाइए, रुपए जो है धमाल मचाएगा। क्योंकि देखिए साउथ ईस्ट एशिया एक बहुत ही डेवलपिंग मार्केट है, है ना। हमने सब, सबने देखा कि चाइना के बाद भारत ने हालांकि वो अपॉर्चुनिटी खो दी कोविड में, लेकिन जैसे वियतनाम जैसे देश हो गए, ठीक है, कोरिया, खैर साउथ कोरिया तो हमेशा ही से ही बहुत डेवलप था, कंबोडिया जैसे देश हो गए, वो एक इमर्जिंग मार्केट में आए और आप विश्वास माने कि वो रुपए की तरफ ज्यादा इंक्लाइंड है। दूसरा पॉइंट, नेपाल और बांग्लादेश, जैसे नेपाल का तो रुपया सीधा भारत के उसी से लिंक्ड है, ठीक है, तो अगर नेपाल की इकोनॉमी वैसे भी कभी नहीं डूब सकती, ठीक है, जब भारत डूबेगा तब नेपाल डूबेगा, भारत कभी डूबेगा नहीं, है ना। तो वहां पे भी तो अब भरोसा जो है ना वो बढ़ता जा रहा है पूरी दुनिया का भारत पे। रशिया के साथ उन्होंने बढ़िया एग्जांपल था, रशिया के साथ भारत ने प्रूव कर दिया कि हमारा रुपया तगड़ा है। रुपए से अगर ट्रेड होगा ना तो इससे भारत का सबसे, क्योंकि जो बीच में डॉलर आता है वो हटेगा और फिर रुपया ज्यादा, ज्यादा करेंसी, लोग रुपये जो है वो as a foreign exchange store करेंगे, तो इससे भारत का फायदा। अब ये बहुत बड़ा गेम है, ये बहुत लंबा गेम है। अब एकाएक तो आप डॉलर हटा, हटा नहीं सकते, लेकिन फिर भी जैसे मिडिल ईस्ट कंट्री, अभी सऊदी अरेबिया अमेरिका के रिलेशन बहुत खराब है, तो बहुत अच्छे नहीं है। हालांकि सऊदी अरेबिया अगर आप इंटरनेशनल रिलेशंस की बात करें तो अमेरिका का बहुत अच्छा दोस्त रहा है, और इसी वजह से ही पूरी दुनिया में आतंकवाद भी है एक तरीके से, क्योंकि अमेरिका आतंकवाद और यहां पे सऊदी अरेबिया का बहुत ज्यादा उसामा बिन लादेन इसीलिए तो खड़ा हो गया कि सऊदी अरेबिया अमेरिका की गोद में जाके बैठ गया, ये क्या है, ठीक है। एनीवे वो एक अलग ही टॉपिक है, उसको मैंने कई बार कवर भी किया है। तो यहां पे जैसे जो मिडिल ईस्ट कंट्री जिनसे हम तेल खरीदते हैं, वो भी उनसे भी बातचीत चल रही है कि ठीक है हम रुपया यूज कर सकते हैं ट्रेड सेटलमेंट के लिए। तो समझिए अब इसके लिए आपको वोस्त्रो अकाउंट की जरूरत होती है। वोस्त्रो अकाउंट कुछ नहीं होता है दोस्तों, फॉरेन में आप एक अकाउंट खुलाते हो, ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई भी आप ही हो, आप आपने अपना बैंक खोला, अब आप बोलेंगे हमको ट्रेड करना है, तो अगर आपको रुपया में ट्रेड करना है तो एक अकाउंट की, भाई वो पैसा जो है वो अकाउंट में आएगा ना, तो वो क्या आप फॉरेन में खुलवाओगे, आप दूसरे देश में खुलवाओगे, ठीक है, कोई भी देश पकड़ लो आप, उसमें देश आपने खुलवा दिया, आपको RBI से परमिशन लेनी है, आपने यहां के बैंक का अकाउंट दूसरे देश में खुलवा दिया, अब सीधा जो लेन देन है वो उसी अकाउंट से हो रहा है, है ना। कोई भी, जैसे पाकिस्तान ने मान लीजिए आपने वॉस्ट्रो अकाउंट वहां पे खुलवा दिया, ठीक है, अब वहां पे जो भी ट्रेड होगा, पाकिस्तान भारत से जो भी ट्रेड होगा वो उसी अकाउंट में जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से ये चलता है। और अभी 12 से ऊपर वॉस्ट्रो अकाउंट की बात चल रही है बढ़िया बढ़िया देशों से, 35 से ज्यादा। और ये 35 देश देखिए, अभी तो फिलहाल अगर हम बात करते हैं तो ताजिकिस्तान हो गया, South Sudan, Cuba, Luxembourg, Luxembourg, तो उन सबने जो है इंटरेस्ट दिखाया है। यूरोप की बात करें तो यूरोप की भी हालात बहुत अच्छे नहीं है। अगेन डॉलर की वजह से यूरोप भी डूब रहा है। डूबने का मतलब यह है ना कि देखिए पैसा कमजोर होता जा रहा है, मतलब जो उनकी करेंसी है ना वो डॉलर के मुकाबले कमजोर होना, अब डॉलर की मोनोपोली है, आईएमएफ में अमेरिका की चलती है, जो हमें अमेरिका कहता है वही होता है, है ना। तो इससे सब परेशान है। दुनिया भी अल्टरनेटिव ढूंढ रही है कि हमको डॉलर का कोई अल्टरनेटिव मिले। चाइना अपनी करेंसी को लगातार पुश करता है, बट चाइना का रवैया बहुत खराब है। चाइना इस तरीके की उसकी फॉरेन पॉलिसी कि भैया देश अब हिचकने लगे कि ना ना तुम्हारी करेंसी तो यूज नहीं करेंगे। ऐसे में भारत की करेंसी जो है वो एक अल्टरनेटिव का काम कर सकती है। तो पूरी दुनिया जो है वो इसकी तरफ जा रही है। अच्छी बात है दोस्तों, जैसा भी होगा हम बताएंगे। और देशों ने इंटरेस्ट दिखाया है, और भी जो देश है, ठीक है, वो भी इस चीज में इंटरेस्ट दिखते हैं। बेलारूस, हाँ आपको बता दूं कि बेलारूस से हम बहुत अच्छा व्यापार करते हैं। बेलारूस से फर्टिलाइजर में भाई, क्योंकि हमको ये भी डर था ना कि रशिया यूक्रेन के युद्ध में, क्योंकि फर्टिलाइजर हम पूरा बाहर से काफी अच्छा खासा मंगाते हैं, तो वो भी प्रॉब्लम होगी। तो बेलारूस से भी बात चल रही है, ठीक है, कि भाई रुपए में ही ट्रेड करो। तो देखेंगे दोस्तों फिलहाल आगे क्या होगा, बट एक चीज तो पक्की है कि जो हमारा रुपी सेटलमेंट है, ये जो ट्रेड सेटलमेंट है ना, हम सारी बंदिशें तोड़ के अब रुपया को जो ग्लोबलाइज्ड करेंसी बनाने चले हैं, ये बहुत जबरदस्त काम पर करेगा। लॉन्ग टर्म में आप देखिएगा 2050 आते आते भारत की करेंसी जो है, अगर सब कुछ सही रहा तो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगी, बहुत जबरदस्त तरीके से, और भारत की इकोनॉमी भी ग्रो कर रही है, ये सब कुछ इंटर रिलेटेड है, ठीक है ना। तो ये चीज, और जैसा कि हमने बताया कि भाई अपने रुपए है, आपके रुपए बड़ी मुश्किल से हम कमाते हैं, इन्वेस्टमेंट बहुत ही ध्यान से करें और उसके लिए Angel One है आपके साथ, ठीक है। तो आप यहाँ पे ट्रेड और इन्वेस्ट सारी चीजें ऑल इन वन आपको मिल जाएगा। इनके ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। इनका जो Angel One ट्रेड है, ठीक है, ट्रेडिंग, यहाँ पे आप Demat Account खुलवा सकते हैं। इनका जो ARQ Prime जो कि सेट ऑफ रूल्स बताता है वो आप कर सकते हैं, ठीक है, और इनके साथ पार्टनर भी बन सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, इनके ऐप को जरूर डाउनलोड करें, Demat Account खुलवाएं और इन्वेस्ट करना शुरू करें। This is Siddhant Agnihotri signing off.